कि व्यांगे कोई सम्मान के लिए लगातार दावे तो लगातार हो रहे हैं लेकिन हकीकत क्या है वो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि व्यांगे कोई सम्मान के लिए लगातार दावे तो लगातार हो रहे हैं लेकिन हकीकत क्या है वो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ योग्या दितिनात की रैली में पहुंचे थे याँ पर यह दिव्यांग क्या नामे आपका मैं संजी कुमार विकलंग बोल ला हूँ लेश्मनपुर से हूँ जैपाल परदान जी के यहां से हूँ आप तो रैली में गए थे टोपी लगा कर जंडे लेकर गमचा डाल कर क्या हुआ आपके साथ मेरी टोपी भी खीज लिए और वह भी खीज लिए कि मैं ट्राइशाइकल के लिए में से जंडा भी चीन लिया और वो सबसमान चीन लिया आप ने कहा थे कि आप आत्मधा करेंगे कि आप फिर कोई और ही कह रहा था नहीं मैं कह रहा था खुत आप आत्मधा करने जा रहे हैं ट्राइशाइकेल के लिए कियोगी के सब्राइशार कैने जवाने कापunden टॲीस वाली आ हैं देखाकते हैं इनों पुलिस वालों मेरे जंड़े पंड़े सब घीच लिए तो आप देख सकते हैं इनों सार्ड साठाइब मैं इस वक्त है यह वह मैंदानी है जहां पर रेली है योगी की राष्टे किसान इंटर कॉलिज शामिली और उसके ठीक सामने ये वो विकलांग है जिसे वहाँ से बाहर निकाला गया है ऐसे में सवाल यह है कि जो बड़े बड़े दावे लगातार हो रहे हैं उनकी हकीकत क्या है आखिरकार मुख्यमंत्री की रेली में शामिल होने से एक दिव्यां को आखिरकार बोहार क्यों निकाला गया है आप अपनी राए दीजे इस वीडियो को शेर करना मत भूलिए और Headlines India को सब्सक्राइब कीजिए नमस्का सब्सक्राइब